नमस्कार स्वागत आपका निज्वल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुतियागी यूपी को सीम योगी की सौगाद जीहाँ अप्त प्रदेश में 2022 में विधान सबाच चुनाफ होड़ी वाले हैं ऐसे में योगी सरकार ने प्रदेश की जनता को एक और तौफा दिया है मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ ने बतादे बुद्वा कुमत्रा के एक ओसी कला में 814 करोर की लागत से बने पेपसिको प्लांट का वर्चुली शुभारब कर दिया है बतादे के देश में पेपसिको का ये सबसे बड़ा निवेश है और इसे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से 1500 से ज्यादा लोगों को रोजगार मिले का साथी 5000 से ज्यादा किसानों को भी इसका लाप दिया जाएगा दरसल यूपी में निवेश खूले का बड़ी कम्पनियों का नसर्या अब बदल रहा है ऐसे में प्रदेश में पहली बार काफी बड़े पैमाने पर कम्पनिया निवेश कर रही हैं जिससे रोजगार के अफसर भी बढ़ रही है प्रदेश सरकार की निवेश फ्रेंडली नीतियों की वचा से पेपसिको का प्लांट दो साल से भी कम समय में चालू हो गया है तो बड़ी सौगात सीम योगी की तरफ से प्रदेश की जनता को दिया गया है और ऐसे में 814 करूर की लागत से बना पेपसिको प्लांट का शुभारम कर दिया गया है अगले साल होने वाले यूपी विधान सबस्चुनाव में कॉंग्रस महा सचेव और यूपी प्रभारी प्रयंका कांधी बोटरा राय परेली या फिर अमेठी की किसी सीट से मैदान में उतर सकती है यदि ऐसा हुआ तो प्रयंका कांधी परिवार की पहली सदस्य होंगी जो विधान सबस्चुनाव लड़ेंगी इससे पहले बता दें कांधी परिवार के सबी सदस्यों ने सिर्फ लोग सबस्चुनाव लड़ा है और ऐसे में सूत्रों का कहना है कि प्रियंका की पहली पसंद अमेठी है क्योंकि वहां राहुल गांदी की हार का बदला लेने के लिए अमेठी में लोगसबाद चुनावों की जमीन तयार करेंगी जिससे स्मृति इरानी को 2024 के लोगसबाद चुनावों में चुनावों में च गांधी परिवार का दब दबा कम हुआ है। हरदोई के डांक मंगले में सुहिल देव भारती समाज पार्टी के राश्क्रियो पाध्यक्ष अरविंद राजपर ने कहा कि देश्की राजनितिक पार्टियों में इस बात की चर्चा है कि इस दिन उवे सी भारती जुनता पार्टी के बी टीम के रूप में काम कर रहे वो यही मंच जताते हैं कि वो बीजेपी की बी टीम है। उन्होंने कहा कि प्रदेश की राजनिति जिस एजंडे पर खुर रखी है वो नहीं होनी चाहिए। कि पार्टी से कोई भी कैंडिडेट चुना लड़ेगा तो उसको फॉर्म भरना होगा उसको सारी प्रक्रियाएं पूरी करनी होगी। लेकिन इस प्रक्रियाओं के दर्मियान जो प्रक्रिया का सुल्क होता है वो सुल्क व्यक्तिकत खाते में नहीं जाना चाहिए। यह पहीद मेजर मयंक विश्णोई के घर पर पहुंचे परकेश टिकैट तो वहीं OVC और बीज़ेपी पर उन्होंने निशाना साते हुए कहा कि चाचु जान बीज़ेपी की इलेक्शन में मदद करेगा। साती खरियाना की क्रहब बंतरी अनीर विज़ के बयान पर भी टिकैट ने कहा कि आंदोलन है गदर नहीं गदर में मारकाट होता है और हमने मारकाट नहीं की तो वहीं टिकैट का कहना है कि खरियाना सरकार ने रासे बंद किये थे और यह आंदोलन है और यह चलता कोई सरकार हमारे भरोसे न रहे। समझे सपाई कर्मी को इठा का पटक दिया जिससे सपाई कर्मी के पैर में चोट लगने से उसकी हालत कमफीर हो गई है। इस पूरे मामले का जब सभ्यान भूता तो उसमें मैंने शेत्रादिकरी मोंग इसकी पूरे मामले की जाज दी थी। और इस संबन में जो पुलिस कर्मी भी वहां गये थे उन्होंने पूर्ट देतावा यहीं की उनके संबन में भी जाज दी। तो दोनों जाज अखें सिटी ने दी है और इनको जो इंकिलवारा यह कार किया जा रहा था उसको जाज़ाजी मानते हुए। उनके खिलाब गड़े धाराओं में उत्वाली में उपद्मा भी दर्श कराया गया है। इसके आलाब जो पुलिस कर्मी उनके उपर भी जो आलोट लगे थे। इसमें से ही पुलिस कर्मी को सुत्रादिकारी बहुत के रिपोर्ट के आदार पे रखकालों से निलंगित किया गया है। उनके इसलाब पे आगी की विदिक्कारवाई की जाएगी। जो कि हमारे जो सफाई नायक सीनियर थे हैं। उनको मारा गया पुलिस पर जासन करोगा ने को चोगी परभारी विटी के ते जो क्या नाम सबारी हुआ। उन्होंने पुरी चरह मारा आप लोग वीडियो चेक्ट हैं। एक तरफ जहां दिली में छे आतंक्यों की गिरफतारी हुई है तो वही जिन में से दो आतंकी पाकिसान में ट्रेनिंग लेकर आये थे और बताई जा रहे हैं। वहीं दूसरी और शावली में एक एक टॉनिक्स की दुकान में विस्पोर्ट होने का मामला भी सापने आया है जहां पर एक युवक बाजार में दुकान पर सामान खरीदने के लिए गया था और सबजे खरीदने की बात कहते हुए थेले को दुकान पर छोड़ कर बहाद च हो गया है ऐसे में दुकान में विस्पोर्ट होने की सूचना से पुलिस विभाग में हरकम मच गया और आनन पानन में जिले के तवाम अधिकारी फोरंसिक टीम के साथ घटना इस्तल पर पहुंच कर मामले की चांश परताल में जुटे हुई है तो शामले का पूरा मामला है जहां पर दुकान में एलेक्ट्रोने की दुकान में विस्पोर्ट हुआ है अला कि युवक कौन था और किसलिया आया था इस बात की अभी तक कोई भी जानकारी नहीं मिली है बहुत ही लो इंटेंसिटी का एक साउंड भी हुआ और वहां पर जो उस बॉक्स के अंदर कुछ चीजे से कुछ हीशे वगरत है वह बाहर गिरा है किसी भी परकार की किसी को कोई इंजरी नहीं है कोई प्रॉपर्टी या किसी परकार का कोई भी डैमेज नहीं है इंफेक् समाज पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष आज ग्रेटर नॉइड़ा पहुंचे जहां पर सारनपूर से सैक्रो बस्पा के पताधिकारी और कार्यकरताओं ने आजाद समाज पार्टी का दावन थामा हैं और भारी संख्या में मुसिल समाज के लोग आजाद समाज इस दोरा अजाद समाज पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष ने बीजेपी सरकार पर चम कर हला पोला और योगी आदितिनात पर भी चम का निशाना सादा है साकत दी आज साहरनपूर से यह जो नीव है वह आजार समाज पार्टी के साथ जुड़ी है एक भाइचारा बना इस भाइचारे से हम लोग साहरनपूर में अब आजार समाज पार्टी का इलेक्षन में किससे मुकाबला नहीं है जो चुनाव होंगे आप रिजल देखते है तो हजार बाइस के चुनावों में आजा समाज पार्टी कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगे अगर एल्यांज हो रहा आपका तो किस पार्टी के साथ आप जाएंगे देखिए हमारी पार्टी एक लोगतांत्रिक पार्टी है यहां अध्यक्स में कोई पर्वानेट नही है तो जो हमारी पार्टी में बैठ के तैय होगा उनी सीटों पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे और जो घटबंद किसे होगा तो मेडिया के साथे को सबसे पहले बता जाएंगे सारनपूर की रामपूर मनिहारन विदानसवा से बीजेपी विधायक देवेंडर निम पर हकीकत नगार निवासी सतीश कुमार नाम के एक बुज़ूर्ग ने उनकी जमीन पर कबजा करने का आरोप लगाते हुए योकी आदितिनात और बीजेपी प्रदेश अध्याग स्वतन्त देश सिंग को पत रुपेज का विधायक के खिलाफ कारवाई करने की मांकी है बतादे सतीश कुमार का कहना है कि सत्ता के दम पर बीजेपी विधायक देवेंदर निम ने उनके दिली रोड से एक प्लोट पर जबरन कबजा कर लिया है और बुज़ुर्ग सतीश कुमार का कहना है कि उन्होंने जबजली के आला अधिकारियों से इसकी शिकार की तो विधार के दबाप में आकर किसी ने उनकी मदद नहीं की जिससे निराश होका उन्होंने अब सूबे केस ही है क्योंकि आधितनात और बीचे भी प्रदेश अध्याग सुतन्त देव सिंग को पत्र लिक कर इंसाफ की गोहार लगाई है मैंने जैसे आपको बताया कि कुछ शरागती तक जो हैं लगातार मेरी छवी ठराब करने को जिसे मैं कहता हूं कि राजनितिक जो हमारे प्रतिदंदी है वो लगातार मेरे पर ये आरोप लगाने का प्रयास कर रहे हैं कि उनको कहीं पर भी मेरे साड़े टाया वर लगातार में में को चार साल में उठाने का कहीं मोका नहीं मिला एक मामला उन्हों ने उठाया कि मैंने किसी के प्लाउट पे अब जें क्रों मत्रा पुलिस ने चेकेंग के दौरान दो संदिक्दों को पकड़ लिया है बता दे पुलिस को देखकर भाग रहे दोनु संदिक्दों को पुलिस ने चौकी खायरा के पास से पकड़ लिया साथी बता दे मांट प्रांच नेहर पुलिस ने गश्ट कर रही थी तब ही दो बाइट सवार युवक पुलिस को देखकर भागने लगे जिसके बाद पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और जब उनकी तलाशी हुई तो उनके पास से अवैर्थ हत्यात मिले फिलाल पुलिस युवकों को पकड़ कर उनसे पूश्टाश कर रही है दोज़ब बाइस के विधानसबत चुनाव को लेकर जहां सपा और बसपा प्रभुद सम्मेलन करने में लगी है तो वहीं भारतिय जनता पाटी जन आशिरवाद ग्यात्रा के जर्ये लोगों तक अपनी योजनाओं को पहुँचाने में लगी हुई है वहीं निउस्वल इंडिया की टीम ने योगी सरकार के पांस साल के कारेकाल पर जब लोगों से बात की ये तो लोगों ने बताया इन पांस सालों में महगाई ने कमर तोड़ कर रखती है और सरकार को महगाई काबू में करने के लिए और कुछ करना चाहिए आप भी सुनिये उत्तरप्रदेश में जैसे जैसे विदान सवा चुनाब नजदीक आते जा रहे हैं वैसे वैसे तमाम राजनेतिक पार्टियों में हल्चल शुरू हो गई है सपा बसपा की अगर बात करें तो प्रबुद्ध सम्मेलन के जरिये ब्रामर वोटरों को साधने में लगी है को आम जनता कैसे देखती है क्या नाम है आपका मेरा नमारून गोईल गोईल साब यह बताइए 2022 के विदान सवा चुनाब नजदीक आ रहे हैं किस तरह से आप इस चुनाब को किस तरह से देख रहे हैं कि मैं तो इस चुनाब में सबसे बड़ी बात तो यही है कि अभी बो यहां हमारे साथ कुछ और लोग भी मौजूद है इन से भी पूछेंगे कि इनकी क्या राय है पांस साल होने जा रहे हैं योगी सरकार को किस तरह से आम जंता इस कारे को देख रही है जो योगी सरकार के द्वारा किये गए हैं आपका क्या नाम है आप यह बताईए कि जिस हिसाब से अभी लोग डाउन खतम हुआ है और लो रहे हैं ने और अश्या काम कर रहे है यूगी सरकार और आगे भी शॏयद होचते हुं नहीं करें कचब करें हां नियुक्ण प्राइश चुनाव में होगा लाएश चुनाव में होगा मोदी सरकार को वाइदा होगा और क्या आम क्या है मैचन गुप्ता यह बताएब दोजारबाइस के चुनाव नसदी का रहे हैं किसकी सरकार बनने जा रहे है बाजपाकी सरकार क्यों बनेगी कियो बाकिकी और सरकार है तो आ है कि बहुत बड़िया हर काम की हैं विजेाखेया ने बहुत सावन कि शोसने ने बहुत सामन कि इसवार जो मन बप्रन है कितना गाम आने वहाना करना आद्म होना चाहिए है और बच्चों की फीज कम करने वाला होना चाहिए कि आ है काम नहीं हुआ इन पांस सालों मैं पांस सालों में नोखरी परेज़गारी ज्यादा बड़ी है यह 있다 यह अप लॉक्डाउन में नुक्सान कितना हुआ है अच्छा बताइए जिस इलागे में आप रहते हो उस इलागे में कितना काम हुआ है उस इस इस इलागे में कुछ भी ऐसा कास काम नहीं हुआ क्या काम होना चाहिए था यहां के लोगों की है लेकिन फिलस में जा रही है कुआ आपको लगता है कि इस से कुछ होने वाला है कास्ट नहीं होने वाला है, कास्ट से कुछ नहीं होनेँ वाला है, और कुछ लोगों की ये भी राय है, कि जो काम होना चाहिए था, वो काम हुआ है, नुज़ वर्ड इंडिया के लिए लौकिश कोивать कॉइड़ी होई। इसमें अधिवक्ताओं ने नगर कोत्वाल के साथ हात अपाई की। इस दोरान कुछ वखील और पुलिस कर्मी बीच पचाफ करते हुए नसर आए और इस जड़क का वीडियो तेजी के साथ सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है। इस दोरान टीम ने मादक परदारतों की तसकरी करने वाले तीन तसकरों को गिरफदार कर लिया है। साथ ही पकड़े गए तसकरों के पास से 11 किलो फाइन क्वालिटी की अफीम और उसके साथ 2 लाग से ज़्यादा नगत और एक कार को बरामत किया है। वहीं बता दें कि तसकरों के पास से मिली अफीम की कीमत 11 करोड की करीब बताई जा रही है। कल मुद्बिर के जरीए इस उचना प्राप्त हुई कि एक बहुत बड़ा अंतर राजी घिरो अवयर मानक परातों की तसकरी करने वाला हुँ सकरी है और कल उसकी बड़ी खेप जलिबर होगी जो हर्याना सा लोग आएगे वह वर्ना गाड़ी से और उस अफीम को ले जाएगे। इस उचना पर एसोजी और ठाना को तौजय की पलिस दोरा गड़ा बंदी की गए और रात है यह जब एक बरना गाड़ी और एक प्ट्टी खाई पड़े तो उनको रोपकर और उन्हें तलाशी नेमा अनुसार तुक्तिकारिक समक्ष ली गई तो उनके कबजे से कुल मिला पुर्वा तत्वुत सर्विक्षर ने आजाती के अंपरित महतसफ के तहर ब्रेल लिपी में पुस्तक तयार कराई है और इसे दृष्टी दिव्यांग भी आग्रा के तिहास ताज महल और पतेपुर सीक्री समित आग्रा के अन्ने समाकों के बारे में जान सकेंगे एसाई से पहले राजस्तान के के लिए दिली के समार्क और रखन के समार्क को लेकर ब्रेल लिपी में पुस्तक प्रकाशित कर चुकी है जिसका आज विमोचन आग्रा के महापौर नवीन जैन ने अपने आवास पर किया और इस मौके पर आग्रा एसाई के अधिकारी भी प्रोजबाद के ट्रॉमा सेंटर में मेडिकल कराने आए दो पक्षों में चम का मापीट हुई सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने तीन लोगों को गिरबतार कर लिया दरसल एक पक्ष ने आरोप लगाया कि 14 जून को 21 को उनके बेटे की खत्या कर दी गई थी जिस सिलसिले में वो आज अपनी पत्नी और मा के साथ आग्रा कमिशनरी पर पयान करनी के पर आग बता दे पुलिस पकड़े का यूगों को जेल फेचने की तैयारी में जुटी हुई है सूबे में योगी सरकार बनने के बाद से ही यूपे पुलिस सपरादियों कोंड के अंजाम तक पहुचाने में दिन वरात लगे हुई है इसी के चलते सारनपु पुलिस ने 6 महीनों में 6,000 से जादा शातर अपरादियों को गिरफता कर उन्हें जेल भेज दिया है महीं पुलिस के हते चड़े करीब 108 शातर अपरादियों पर पुलिस ने गुंटा एक्ट की कारवाई करते हुए उन्हें जुला बदर भी कर दिया है उनकी करोड की संपत्ती को भी सारनपु पुलिस ने सरकार से जोड़ दिया है और ऐसे में तरसल सूबे में अपराद और अपरादियों पर लगाम लगाने के लिए बुख्य मंत्री व्योगी आधितनात ने शातर अपरादियों पर कड़ी कारवाई क्या देश दिये थे जिसके बाद से ही पुलिस लगातार अपरादियों की कबर तोड़ने में जुटी हुई है विगत चे माईने में कुल 108 लोगों का जिला बदर हुआ है और 6 माईने में करीब 6 अजार अपरादी गिरफतार करके जेल बेजे गए हैं इसमें 96 जो ऐसे अपरादी है जो गैंग्स्टर में निरुद्ध है और इनकी संपति को भी हम लोग चिनित करके संपति जबते करण का कारवाई भी कर रहे है आगरा में करण लगने से यूवक की मौत के बाद पूरे लाके में हरकम मज़ गया पतादे की घर की छट के पास से गुजरी विद्यूत हाई टेंशन लाइन के चलते यूवक को करण लग गया जिससे यूवक की मौके पर ही मौत हो गई जिसके बाद प्रामनों ने भिजली करमचार्यों और पुलिस को मामले की सूचना दी वहीं मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुटे हुई है पूरा मामला थाना पे रोड़ा शेत्रों के नगोपुर्वा गाउं का है युग की मौत से परिश्टों में हर्कब मचा हुआ है वहीं बस्ती शहर के एक नर्सिंग होम से नमजाज शिशू के गायव पुने का संसनी खेस मामला सामने आया है दरसल बच्चे की रिष्टेदार आशकार कत्वरी ने उसे एक तांत्रिक के हाथ बेश दिया था सूचना मिलते ही सक्रिय हुई पुलिस ने कड़ी से कड़ी जोड़कर खुचबीन की तो चौकारे वाली कहानी सापने आई गनिमत रही की कुछ खंडे पहरे ही पैदा हुए नमजाज को पुलिस ने रुधवली थाने के गाउंग से ढून निकाला है और उसे तांत्रिक के गाउंग की महिला ने अपने घर में छिपाया था माना जा रहा है कि यदि पुलिस ने ततपरता ना दिखाई होती तो तांत्रिक के हाथ लगे नवजाद बच्चे की जाग को भी खत्रा हो सकता था कि इनकी वाइब को डिलिवरी होनी थी तो इन्हों ने अपने वाइब को चौदा तारीक को रात में बारा वजे एसेस मेडिकल सेंटर में भर भी करा रहे था अगले दिन दोबार में तीन वजे के आसपास वाइब को सेजेरियन से एक बेटा पैदा हुआ और क्योंकि सेजेरियन परशाद पतनी की तबियत हो ठीक नहीं थी और हजबंड में पर उसमें गयस्ते इनकी दूर की एक रिस्तदार आशा बहु पूजा वो भी यहाँ आई अगरा में अपरात का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है पूरा मामला थाना एत्मता दूला श्वेत्र का है जहां गड़ी चांदी में दबंगुर मंदिर में भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा को तोड़ा और साथ ही मंदिर में लगे शिफलिंग को भी खंडित कर दिया पता दे कि दबंगों ने देर रात लाथी डंडो के साथ इस घटना को अंजाम दिया जिसके बाद गाउं बालों में आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है आख लाथी एस घटना को अंजाए अजाए प्रतिमा अंजा आक्रोश देर लाथी खंगों बालों में उटना को अंजा आक्रोश देखने को अंजाए लाग गाउं टोड़ा इस एस अटना को तोड़ा है